खबीब का दो बार 6500 आ गया, इस हिसाब से खबीब का आंसर तेरह हज़ार आ चुका है।
कुछ भी।
और वो आंसर नहीं देना चाह रहे हैं। बहुत मार खाएंगे ये, बहुत ही ज़्यादा मार खाएंगे। सिर्फ ये जो हमारा भारत है ये आपके फोकस में होना चाहिए। तो भारत को लेकर ऐसी क्या स्पेशलिटी है जिससे ये पूरा टॉपिक जुड़ा हुआ है? भारत के अंदर, भारत के अंदर कोई भी इनकम अगर आपको जनरेट करनी है, डजेंट मैटर कैसी इनकम। फिजिट स्पिनर भी इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। फिजिट स्पिनर जो चला था, प्लीज़ मुझे बताओ यार इसका, इसका कितना प्राइस होना चाहिए?
डेढ़ सौ रुपया देगा।
नमस्कार मेरे भाइयों, मुझे मालूम है तुम ये लगातार पढ़ाई कर रहे हो Commerce Baba के साथ, you know accounts पढ़ रहे हो मेरे से, economics पढ़ रहे हो, Business Studies पढ़ रहे हो, लेकिन काफी सारे लोगों को यह भी जानना होता है क्या Commerce Baba पर्सनली पढ़ाता है, क्या ये चैनल हमें पर्सनल कोचिंग ट्यूशंस देता है? जी हाँ, बिल्कुल हाँ। ये जो तुम वीडियोस देखते हो ये मेरी वो मेहनत है जो मैंने पिछले साल बच्चों को लाइव पढ़ाया है। तो मैं तुम्हें छोटे-छोटे तीन ऑप्शंस दे रहा हूं। अगर तुम्हें चाहिए कि Commerce Baba से अकाउंटेंसी लाइव पढ़ना है, और बाबा जी हमें तो आप पे यकीन नहीं होता, आप चोटा पाई करके हमारा पैसा लेके भग जाओ, तो बाबा जी आप तो बताओ कोई मंथली सब्सक्रिप्शन है कि नहीं? देखो भाई, यूट्यूब पे जस्ट नीचे ज्वाइन बटन दिया हुआ है, उस पर क्लिक करो, godlevel की मंथली मेंबरशिप है। तुम अगर वो मंथली मेंबरशिप लेते हो तो हर महीने तुम्हें accounts की लाइव क्लासेस अटेंड करने को मिल जाएंगी, व्हाट्सएप ग्रुप मिल जाएगा जहां पे तुम्हारे जैसे पूरे भारत से बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनके साथ बैठ के तुम 24 घंटे कभी भी डाउट सॉल्व कर सकते हो। फिर तुम पूछोगे यार बाबा जी अच्छा ठीक है ये तो बात हो गई इसकी, ये जो हम वीडियोस देख रहे हैं, जो आप रेगुलर वीडियोस 5 बजे शाम को पोस्ट करते हो accounts इको बिजनेस के, क्या हमें ये पूरे महीने के इकट्ठे मिल सकते हैं? तो मेरे भाइयों बिल्कुल मिल सकते हैं। सीबी फैमिली करके हमारा एक छोटा सा कोर्स है, अगर तुम लेना चाहते हो तो Commerce Baba app download करो, उस पे आओ, स्टोर सेक्शन पे तुम्हें वो सीबी फैमिली का, आ, लिंक मिल जाएगा। हार्डली 299 रुपीस की accounts इको बिजनेस, मतलब 100 रुपीस पर सब्जेक्ट पर मंथ तुम्हें पड़ेगा, उससे ज्यादा मैं तुमसे लेना भी नहीं चाहता। आओ बढ़िया लो उसको, और उसके बाद व्हाट्सएप ग्रुप, पूरे भारत से बच्चे बैठो उनके साथ डिस्कस करो और पता करो, उनसे भी पूछो। एक बार ये 300 रुपीज इन्वेस्ट करके देखो और पूछो जो पहले से सीबी फैमिली का पार्ट है, अबे ये कहीं लूट तो नहीं रहे बे, ये कहीं गलती से हमारा पैसा लेके घ-, भाग तो नहीं जाएंगे, मतलब इनका कंटेंट वाकई में वो पैसे लायक है कि नहीं। तब तुम्हें पता चलेगा कि Commerce Baba एक्सपीरियंस क्यों कहलाता है। और फाइनली मेरे भाइयों, जिनको मेरे से इस साल लाइव पढ़ना है वो Annual Marathon में आ सकते हैं। Commerce Baba Annual Marathon Achievers, यानी तुम accounts इको बिजनेस मेरे से लाइव बैठ के पढ़ सकते हो और लाइव मुझसे डाउट पूछ सकते हो जब भी तुम चाहो। लाइक व्हाट्सएप ग्रुप भी तुम्हें मिलेगा, साथ में तुम्हें accounts इको बिजनेस के लाइव सेशंस भी मिलेंगे और डिस्कॉर्ड पे तुम्हें पावर भी मिलेगी। मतलब डिस्कॉर्ड एक ऐसा सर्वर है जहां पे हमारा Commerce Baba का, जहां पे हम you know बहुत इंटरेक्शन वगैरह करते हैं एंड बहुत सारे पर्क्स हैं इसके साथ। तो बस ये छोटा सा अनाउंसमेंट था, बाकी तुम्हारे ऊपर है कि तुम्हें करना है कि नहीं करना है। एक इंफॉर्मेशन जरूर होनी चाहिए और मैं तो यही बोलूंगा मत आओ Annual Marathon Achievers में, पहले लेके देखो godlevel या फैमिली, थोड़ा पैसा डाल के देखो, अगर लगता है कि Commerce Baba वर्थ इट है उसके बाद Commerce Baba फैमिली का पार्ट बनना। तब तक के लिए बहुत सारा प्यार और धन्यवाद।
लो भाई आ गई आवाज़, परेशान मत हुआ करो। देखो यार अभी परेशान नहीं होने की ज़रूरत है, जब मैं हूँ यहाँ पे तो क्यों भाई, क्यों किस चीज़ के लिए परेशान हो रहे हो, हूँ ना भाई मैं। तो बस यही है, आज हम लोग कुछ नया करेंगे। और you know अभी भाई आ, सीधी सी बात है कि जब तक कुछ नया नहीं हो, मोनोटोनस चलता रहे, तब तक मज़ा नहीं है। तो भाई चलो यार आज हम लोग इनकम मेथड का थोड़ा बहुत कर लेते हैं और उसके बाद हम लोग आ, कुछ आगे भी करेंगे। हाँ उदय प्रकाश मुझे मालूम है, हो जाता है कभी कभार, जब चेंज करो ना स्ट्रीम में तो बहुत सारे टेंशन हो जाते हैं यार, पता ही नहीं चलता क्या अपन ने कर दिया है क्या नहीं कर दिया है। तो चलो यार शुरू करते हैं भाई यार। हाँ भाई अब गुड इवनिंग। हाँ भाई सकर भाई गुड इवनिंग भाई, सब लोग आ चुके हैं, सब लोग माहौल बना चुके हैं और अब हमें चालू करना है। आज हम लोग कर लेते हैं थोड़ा सा एक आध इनकम मेथड का और क्वेश्चन, और मैं देख लेता हूँ तुम लोगों को कितना बन रहा है, उसके बाद फिर बाकी चीज़ें देखेंगे यार। <clears throat> तो भाई चलो अच्छी अच्छी शुरुआत होने के बाद अब नेक्स्ट चालू करते हैं क्वेश्चंस करना। तो आज मैं सोच रहा हूँ, मैं इकट्ठा वर्कशीट भेजने का सोच रहा हूँ यार, इसलिए इसलिए यार अभी रुक जाओ थोड़ा सा। सैटरडे आ रहा है ना, कल कल आ रहा है ना सैटरडे, कल बैठ के होमवर्क ही करेंगे, फिर संडे को Business Studies पढ़ना है अपन को, तो इसलिए स्क्रीन पे अब चैट नहीं आएगी। हाँ भाई स्क्रीन पे अपन अभी पढ़ाई पे फोकस करेंगे ना यार, इसलिए फिर क्या करना है यार, स्क्रीन पे क्या करना, क्या क्या मज़ा ही क्या है फिर, है ना। तो let it be, कल के लिए अपन पूरी जो भी है ना ये सारी चीज़ें वो रखेंगे। हार्दिक भाई मैं हूँ ना ये सब बताने के लिए, भरोसा रखो ना, भरोसा है ना तुम्हें मेरे पे। वैल्यू एडेड ही आएगा वो मैं बताऊंगा, चिंता क्यों कर रहे हो। तो आज जितने लोग यहाँ पे देख रहे हैं, इनकम मेथड मैंने तुम लोगों को थोड़ा बहुत बता दिया, थोड़ा क्या अपन ने कर ही लिया है। इनकम मेथड के क्वेश्चन तुम्हें कल होमवर्क के लिए मिल जाएंगे, और आज मैं तुम्हें करवाने वाला हूँ आउटपुट मेथड। तो जल्दी से सब लोग हेडिंग तो डाल ही लो भाई। हाँ भाई सब लोगों ने आउटपुट मेथड हेडिंग डाली। अरे दीक्षा कोई बात नहीं, लाइट नहीं है कोई बात नहीं, चलता है यार। मैं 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 भी इलाज करा करा के परेशान हो गया, लेकिन क्या करें, लाइट एक ऐसी चीज़ है जिस पे किसी का कंट्रोल नहीं है भाइयों। तो शुरू करें भाई, ताकि तुम लोगों को भी आज एक कहानी में और इंटरेस्ट आए और मेरे साथ थोड़ा सा तुम एंजॉय करो, you know ज़रूरी है तुम लोगों को भी थोड़ा सा समझ में आना चाहिए जो मैं बताना चाहता हूँ, जो मैं सिखाना चाहता हूँ। तो मैं तुम लोगों के लिए हल्का सा बैकग्राउंड म्यूज़िक भी लगा देता हूँ ताकि तुम लोगों को अच्छा लगे जब मेरी कहानी चल रही हो, तुम लोगों को सुनने में अच्छा लगे। ओके that's it, ठीक है शुरू करते हैं यार आउटपुट मेथड की कहानी। आज मैं तुम्हें आउटपुट मेथड की एक बहुत अच्छी कहानी सुनाने जा रहा हूं। इस कहानी का किरदार है हमारा भारत। आपको सिर्फ हमारे प्यारे भारत पे फोकस रखना है और आपको उससे ज़्यादा कुछ नहीं करना। सिर्फ ये जो हमारा भारत है ये आपके फोकस में होना चाहिए। तो भारत को लेकर ऐसी क्या स्पेशलिटी है जिससे ये पूरा टॉपिक जुड़ा हुआ है? भारत के अंदर कोई भी इनकम अगर आपको जनरेट करनी है, डजेंट मैटर कैसी इनकम, आपको इकोनॉमी के अंदर आउटपुट देना पड़ेगा।
यानी अगर मैं इसे बहुत ही शॉर्ट तरीके से बोलूं, और ये मेरे प्यारे भाई हार्दिक के लिए है क्योंकि वो कंफ्यूज है थोड़ा सा और मैं चाहता हूं कि उसको ये चीज़ समझ में आए। आउटपुट का मतलब यहां पे है कि आपको इकोनॉमी के अंदर कोई ना कोई वैल्यू ऐड करनी पड़ेगी, कोई ना कोई कंट्रीब्यूशन देना पड़ेगा। अगर आप वैल्यू ही ऐड नहीं कर रहे हो, सॉरी, अगर आप वैल्यू ही ऐड नहीं कर रहे हो, अगर आप कोशिश ही नहीं कर रहे हो कि आप किसी तरह से कंट्रीब्यूट करोगे, तो फिर कहीं से भी आउटपुट जनरेट नहीं हो सकता। इकोनॉमी का ये सबसे बड़ा खर्च है, खर्च है बोल रहा हूँ, इकोनॉमी का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। तो भैया भारत हो गया, भारत के अंदर ज़रूरत काय की है? इनकम की है, इनकम जनरेट करना है और इनकम के लिए होना ज़रूरी है आपका आउटपुट। और आउटपुट के अंदर एक आम इंसान जो काम करता है वो काम करता है वैल्यू एडिशन का। अब ये वैल्यू एडेड होता क्या है और ये वैल्यू एडिशन निकाला कैसे जाता है, सुनो मेरी बात। सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि वो दो चीज़ें क्या हैं जो आउटपुट में कंट्रीब्यूट करती हैं। देखो भाई, आपको सबसे पहले मैं प्रोड्यूसर के तरफ से बात कर रहा हूं तो आप कॉन्टेक्स्ट भी मेरा वही समझोगे। मैं प्रोड्यूसर के हिसाब से बोलना चालू करूंगा। एक प्रोड्यूसर कोशिश करता है कि उसके पास रॉ मटेरियल हो और वो उसे किसी तरह से फिनिश्ड गुड में कन्वर्ट कर दे। उसे रॉ मटेरियल चाहिए ताकि वो उसे फिनिश्ड गुड में कन्वर्ट कर सके। ये भैया रॉ मटेरियल हो गया हमारा, ये हमारा फिनिश्ड गुड हो गया। ये बहुत ही गंदा बना है, मच बेटर, ठीक है। तो रॉ मटेरियल और फिनिश्ड गुड जो हमारा है भाई, ये बीच का डिस्टेंस कवर करने के लिए कुछ चाहिए होता है। तो शुरुआत करते हैं कि रॉ मटेरियल क्या है। देखो यार, कहानी यहां से शुरू होती है। तुम एक ऐसे इन्वेस्टर हो जो एक बहुत बड़ा बिजनेस रन करना चाहते हो। तुमने सोचा यार कि मैं जॉब नहीं करूंगा, मुझे फ्रीलांसर भी ऐसा नहीं बनना कि कोई काम ही नहीं है यार, मुझे एक ऐसा बिजनेस करना है, एक ऐसा प्रोडक्ट बनाना है, एक ऐसा ब्रांड बनाना है कि अगर उस पर्टिकुलर चीज़ की बात की जाए तो हमेशा मेरा नाम सबसे आगे हो। नाउ सबके अपने विजन होते हैं, सबको लाइफ में कुछ ना कुछ अचीव करना है। ऐसे ही तुम भी हो, तुम्हें भी लाइफ में एक ऐसा बड़ा ब्रांड नेम बनाना है कि कोई और कभी सोचे तो सबसे पहले तुम्हें याद करे। ऐसे ही मुझे और तुम्हें लगता है कि मैं अगर हाइपोथेटिकल एग्जांपल दे रहा हूँ तो दुनिया की सबसे बड़ी कुरियर कंपनी अगर तुम जानते हो तो वो कुरियर कंपनी यूपीएस है। ये यूपीएस कंपनी को दो टीनेजर्स ने टीनेजर्स ने स्टार्ट किया था। ये जो दो टीनेजर्स थे, इन्होंने हंड्रेड डॉलर का लोन लिया था भाई। हंड्रेड डॉलर के लोन से इन्होंने चालू किया और आज वो दुनिया की सबसे बड़ी कुरियर कंपनी बन चुकी है यूपीएस। नाउ ऐसे ही तुम लोग भी हो, बहुत विजनरी हो कि तुम्हें कुछ बहुत बड़ा करना है लाइफ में और तुम चाहते हो यार कि बस ब्रांड हो जाए, नाम हो जाए, प्रोडक्ट अच्छा बन जाए, पैसा तो बाद में आता रहेगा।
और ऐसे ही तुमने अपना काम चालू किया। सबसे बड़ी प्रॉब्लम तुम्हारे लिए क्या है? रॉ मटेरियल को जुगाड़ना। तुमने रॉ मटेरियल भी जुगाड़ लिया। तुमने सोचा कि भैया मैं तो करूंगा कपड़ा व्यापार, मुझे तो कपड़ा बनाना है, और तुम्हें उसमें अपनी थिंकिंग डालनी है, अपनी आइडियोलॉजी डालनी है, अपना तरीका डालना है। मुझे अभी भी याद है, मैं वो देखता हूँ, शार्क टैंक करके एक आता है, मैंने मैंने वो देखा। एक बंदा था जो अजीब तरह के स्वेटर बनाता था, वो माइनक्राफ्ट टाइप के जो पिक्सल्स होते हैं उस टाइप के अजीब अजीब से डिज़ाइंस बना के वो स्वेटर बनाता था। तो शुरुआत में उसी के फ्रेंड्स ने उसे गाली देना चालू कर दी। उन्होंने बोलना चालू किया, ये क्या तू एब्सर्ड से अजीब से तू बनाता है, आ, इस तरह के स्वेटर्स कौन खरीदता है? भाई यार वो तो एकदम डिप्रेस्ड हो गया। उसने सोचा यार ये तो भाई मेरे दोस्त ही मुझे बोल रहे हैं कि तू क्या कर रहा है। उसने हार नहीं मानी। उसने सोचा कि यार मैं तो करूँगा, अब चाहे किसी को पसंद आए चाहे ना आए। वो रेगुलरली उसमें लगा रहा लगा रहा। मैं तुम्हें दिखा भी सकता हूँ, मुझे दो मिनट दो ताकि तुम्हें ये चीज़ बहुत अच्छे से समझ में आए। मैं तुम्हें दिखाता भी हूँ, रुको यार। मैं कुछ इस तरह के स्वेटर्स की बात कर रहा हूँ, देखो ज़रा ध्यान। ऐसे स्वेटर्स बनाना चालू किए थे उस बंदे ने, ऐसे इस तरह के स्वेटर्स वो बनाता था और लोग बेसिकली उसके दोस्तों से गालियाँ देते थे, बोलते थे कि यार ये क्या कर रहा है तू, इस तरह के स्वेटर्स बनाएगा तो कौन खरीदेगा तेरे से और कौन ऐसी चीज़ें पसंद करता है, छोड़ ये सब और ढंग के स्वेटर्स बना ताकि कोई खरीदना चालू करे। उसने कहा नहीं यार मेरी आइडियोलॉजी है, मैं तो करूँगा, मुझे तो अच्छा लगता है। कुछ यूनिक था, लेकिन उसके दोस्तों को भरोसा नहीं था क्योंकि उन्होंने पूरा उनके उनके हिसाब से उन्होंने पूरी दुनिया देख रखी थी। उन्हें लगता था कि भैया इसके अलावा ये इसके अलावा सब कुछ बिक जाएगा लेकिन ये नहीं बिकेगा। लेकिन जो बंदा काम कर रहा था उससे अपने विजन पे पूरा भरोसा था। उसने काम आगे चालू रखा, उसने काम आगे किया, धीरे धीरे ये एक ट्रेंड बनने लगा, ये पॉपुलैरिटी पकड़ने लगा। तो तुमने भी ऐसा क्लोथिंग लाइन बिजनेस चालू किया, तुमने भी इसी तरह का क्लोथिंग लाइन बिजनेस चालू किया, तुमने भी सोचा यार मैं कुछ यूनिक करूंगा क्योंकि ये बंदा आज के टाइम पे मिलेनियर है और जो लोग इसको बोलते थे कि भाई ये चीज़ नहीं चलेगी, वही सेम कारण की वजह से चल रही है क्योंकि उसने स्वेटर्स को कुछ एक नया मीनिंग प्रोवाइड किया, डिज़ाइन कुछ नया मीनिंग प्रोवाइड किया, क्योंकि बहुत लेम तरह की डिज़ाइंस आने लगी थी, बहुत लेम तरह का बिजनेस होने लगा था। और आज जब हम देखते हैं ऐसे स्वेटर्स इंडिया में तो अभी भी नहीं चलते, इंडिया में तो अभी भी नहीं है, लेकिन वो बंदा वहाँ पे मिलियनर बना हुआ बैठा है। तो तुमने भी सोचा यार कि मुझे भी कुछ ऐसे ही करना है, मैं लाइफ में कुछ ऐसे ही करूँगा वरना मैं कुछ नहीं करूँगा। शुरू हुआ तुम्हारा बिजनेस, तुमने सबसे पहले जुगाड़ना चालू किया रॉ मटेरियल। रॉ मटेरियल में तुम डिज़ाइन नहीं रॉ मटेरियल में लेके आओगे, तुम रॉ मटेरियल में लेके आओगे स्वेटर के लिए वूल वगैरह जो भी हो गया, जो लेके आते हो बेसिक चीज़ें वो लेके आओगे, मशीन वगैरह जो होंगी वो तुम इंस्टॉल करवा दोगे as a fixed asset, raw material लगा दोगे। उसे फिनिश्ड गुड में कन्वर्ट करने में एक चीज़ तो तुम समझ में समझ गए होगे इसमें कि बीच में बहुत सारी चीज़ें लगती हैं। ऐसा नहीं है कि तुमने रॉ मटेरियल लगा दिया, तुमने बेसिक चीज़ें लगा दी और उसको बिल्कुल घोला मोला और चीज़ निकल के आ गई, नहीं।
यहाँ पे एक प्रोड्यूसर का, एक बिजनेसमैन का दिमाग आता है, उसकी आइडियोलॉजी आती है, उसकी थिंकिंग आती है और उसी को हम नाम देते हैं वैल्यू एडेड। कहने को अगर देखा जाए तो जो स्वेटर मैंने तुम्हें दिखाया वो एक बहुत सिंपल सी चीज़ है, बहुत सिंपल सी चीज़ है। लेकिन अगर मैं बहुत अच्छे से एक ट्रेंड की बात करूं ना, जो आजकल इंस्टाग्राम पे देखने को मिलता है, जो जगह-जगह देखने को मिलता है, तो यहां से पता क्या चलता है कि उसने कुछ ऐसा यूनिक कर दिया कि हर कोई उसका प्रोडक्ट खरीदना चाहता है। फिजिट स्पिनर भी इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, फिजिट स्पिनर जो चला था। सो, यहां पे आपने वैल्यू ऐड की और उसी वैल्यू का आप पैसा कमाते हो, उसी आइडिया का आप पैसा कमाते हो, उसी थॉट प्रोसेस का आप पैसा कमाते हो, और यही वैल्यू एडेड बनता है आपकी source of income. This is your source of income, this is, these are the sources of income, जिसको हम बोलते हैं कि यहाँ पे आपने अगर वैल्यू ऐड नहीं की होती तो उस पर्टिकुलर चीज़ की वो, आ, वैल्यू नहीं होती। प्लास्टिक, जो बेसिक प्लास्टिक आती है उसका कोई मतलब नहीं है, लेकिन टंकी बना दो तो उसकी मीनिंग है, आ, चेयर बना दो उसका मीनिंग है, कोई यूटेंसिल बना दो उसका मीनिंग है, कोई यूजेबल चीज़ बना दो उसका मीनिंग है। सो अगेन, जो ट्रांसफॉर्मेशन में आपकी आइडियोलॉजी लगी है, आपका थॉट प्रोसेस लगा है, वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वही आपको पैसा दिलाता है। यानी देयर इज अ डिफरेंस। कैसे समझाता हूं मैं इसको भी, देखना जरा यहां पे। वैल्यू ऑफ आउटपुट सबसे पहले देखेंगे कि आपने जो काम किया, इतना मेहनत की, वो आउटपुट क्या निकल के आएगा। उससे दो चीजें होंगी आपके आउटपुट की, या तो आप बेच चुके होगे जिसे आपने नाम दिया होगा नेट सेल्स, या फिर, यहां तक सबको समझ में आ रहा है कि नहीं, वरना मैं बोले जा रहा हूं बोले जा रहा हूं तुम लोगों को समझ में नहीं आ रहा है। यहां तक सबको क्लियर है? पहले हाँ बोल दो, उसके बाद फिर मैं यहाँ पे आगे फॉर्मूले पे पढ़ता हूँ। मैंने देखा नहीं कमेंट सेक्शन बहुत देर से, प्लीज़ एक बार चेक करो और मुझे बताओ यहाँ तक आ गया कि नहीं, उसके बाद मैं बताता हूँ। देख लो एक बार और ये भी बता देना मुझे कि तुम लोग नोट्स बना रहे हो या नहीं। जल्दी। क्या बात है, क्या बात है, बहुत ही शानदार। यस, यूएसपी बोलते हैं उसे, यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन। यस, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अरे क्या बात है, क्या बात है, सब लोग बैठे हुए हैं, मतलब एकदम कहानी सुन रहे हैं बड़े अच्छे से हैं, मज़ा आ रहा है, क्या बात है। और मतलब मैं ये मान के चल रहा हूँ कि नोट्स भी बनते चल रहे हैं, ठीक है, ये नहीं कि भैया बस पढ़ लिया और नोट्स नहीं बनाने हैं। तो भैया इसके अंदर हम लोग नेक्स्ट कर लेते हैं। चलो, अरे वाह, टेरेस पे बैठ के पढ़ाई हो रही है, मतलब आज पूरा माहौल बना रखा है, बस मुझे यही चाहिए। तो यार या तो आपने मार्केट में बेच दिया, जैसा मैं बता रहा था, तो मैं इसको पहले कंप्लीट कर देता हूं, फिर मैं आगे क्वेश्चंस करते हैं, अपन इसमें क्वेश्चंस करते हैं। तो या तो आपने बेच दिया या आपके पास बच गया होगा, तो बचा हुआ जो है वो काउंट होता है चेंज in स्टॉक के थ्रू। और याद रखना चेंज in स्टॉक का हमेशा फॉर्मूला होगा closing stock minus opening stock. ये आपका वैल्यू ऑफ आउटपुट है। तो सबसे पहले आपने निकाल लिया कि आपने प्रोडक्शन कितना किया है, आपने प्रोडक्शन क्या किया है। और एक और चीज़ इसके साथ होती है, दूसरी चीज़ जिसे हम बोलते हैं इंटरमीडिएट कंजम्पशन। और इसको समझाने के लिए थोड़ा सा आज मैं तुम लोगों को, वीकेंड है तो मैं चाहता हूं कि तुम लोग थोड़ा इन्वॉल्व हो, मेरे साथ बात करो, और you know online classes में हमेशा बोरियत नहीं होनी चाहिए या हमेशा मैं बोलता नहीं रहना चाहिए। तो मैं चाहता हूं कि आज तुम लोग थोड़ा फील करके करो चीज़ें, इसलिए मैं एक और एग्जाम्पल देना चाहता हूं भाई, जिसमें मुझे फिर से गूगल क्रोम पे जाना पड़ेगा।
हम्म, देखो ज़रा इसे, मुझे कोई बताएगा कि आ, ये जो टॉयलेट सीट के साथ ये नीचे स्क्वाटी पॉटी रखा हुआ है प्लास्टिक का, इसका कॉस्टिंग कितना होगा प्लास्टिक का? कोई कोई भी बता दे मुझे कि ये प्लास्टिक कितने में आई होगी। ये ज़रा सी प्लास्टिक जो लगी है अंदर से पूरी खोखली है, बस एक ये स्ट्रक्चर है। प्लीज़ मुझे बताओ यार, इसका इसका कितना प्राइस होना चाहिए?
डेढ़ सौ रुपया देगा।
सौ रुपये सकर भाई के हिसाब से। कभी भाई बिल्कुल नीचे आके बोल रहे हैं डाउन टू डाउन पाँच रुपये ले लो, बिल्कुल। दस डॉलर हो गया, साढ़े चार सौ। उमंग भाई तो बहुत ही हाइपर हो गए, पंद्रह सौ रुपये। पता है मैंने तुमसे क्यों पूछना चालू किया, कारण क्या है इसका? क्योंकि इसकी स्टोरी भी जैसी मैंने अभी तुम्हें यूपीएस की बताई, जैसी मैंने तुम्हें स्वेटर की बताई, इसकी स्टोरी भी पता है सेम है। इस स्क्वाटी पॉटी के लिए हुआ क्या था, एक बंदे की मम्मा को प्रॉब्लम हुआ करती थी, एक्सक्रीशन प्रॉब्लम थी बेसिकली, और कभी उन्हें कंफर्टेबल लगा ही नहीं जब वो एक्सक्रीट करती थी। उनका बेटा बहुत परेशान था कि क्या किया जाए, कैसे किया जाए, because ये एक बहुत बड़ी समस्या में तब्दील होती जा रही थी। तो उसने बहुत रिसर्च किया। जब उसने रिसर्च किया उसे इंडियन टॉयलेट्स के बारे में पता चला कि इंडियन टॉयलेट्स जो होती हैं उसमें एक स्पेसिफिक पोजीशन होती है और उसका बहुत एंशिएंट लॉजिक दिया हुआ था, because that is the best way of excretion. वो सोच में पड़ गया, बोला यार या तो इंडियन देहातियों की बात सुनूं या मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ की, क्योंकि मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ में ऐसी आजकल के टाइम पे टॉयलेट सीट्स आती हैं। लेकिन उसने सोचा यार कि ठीक है, किसी की सभ्यता है, कल्चर है, सालों से चला आ रहा है, तो कुछ ना कुछ तो इसके पीछे की हिस्ट्री होगी ही होगी। उसने कुछ नहीं किया, उस सीट के साथ एक पटा रख दिया सो that एक प्रॉपर पोजीशन बन जाए फॉर एक्सक्रीशन। और लिटरली उसकी मम्मी सालों से दवाइयों पे चल रही थी सो that हाजमा सही रहे, जिसे हम बोलते हैं। और इसी के कारण इंडिया में बहुत बड़ा बाजार है हाजमे को लेके, है ना। ये आप अपने पेरेंट्स को भी दिखाना ये क्लिपिंग, क्योंकि उन्हें भी ये चीज़ का नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि हाजमे की दवाई से कुछ ऐसा खास होता नहीं है। तो उसने ट्राई किया पटा रख के, दूसरे दिन से सारी प्रॉब्लम्स गायब, सारी दवाइयाँ बंद, और उसे एक चीज़ समझ में आ गई, it is all because of the posture. उसके दिमाग में आइडिया आया कि ये अकेली समस्या उसकी मम्मी की नहीं है, क्योंकि उसने इंटरनेट रिसर्च बहुत करके रखा था, पिछले दस साल से उसकी मम्मी परेशान थी, वैसे तो लाइफ टाइम से थी लेकिन दस साल से परेशानी ज़्यादा बढ़ गई थी। जब उसने इंटरनेट रिसर्च किया तो उसे कुछ नहीं मिला ऐसा। उसने सोचा कि यार एक प्रोडक्ट बना सकता हूं मैं इससे, जिसको उसने नाम दिया squatty potty. That means you have to have a position of squat for excretion purpose. और उसने सोच के देखो एक प्रोडक्ट बना डाला, सिर्फ एक पटा है वो देखने में देखा जाए तो। और आज इसी चीज ने उसको एक मिलेनियर बना दिया है, एक एवरेज मिडिल क्लास का बंदा आज वो मिलेनियर बन चुका है सिर्फ एक आइडिया, सिर्फ एक थॉट से। इतनी कहानी क्यों समझाई? क्योंकि इंटरमीडिएट कंजम्पशन पे जब मैंने तुम सबसे आंसर मांगा तो तुमने बोला हाँ बाबा जी पाँच रुपए से लेके सौ, डेढ़ सौ रुपये, दो सौ रुपये, पंद्रह सौ रुपये तक प्लास्टिक की कीमत हो सकती है, depending upon the quality that you are choosing. और हाँ, वैल्यू ऑफ आउटपुट भी है जो आप मार्केट में बेच रहे हो, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बीच में आइडिया और थॉट तो लगा। इंटरमीडिएट कंजम्पशन तो सीधे सीधे हो गया मेरा रॉ मटेरियल भाई, ये मेरा रॉ मटेरियल है। जो भी मैंने इंटरमीडिएट कंजम्पशन किया, जो मैंने वैल्यू ऑफ आउटपुट किया, वो मैंने जो मार्केट में बेचा है उसकी वैल्यू है। लेकिन ये जो इनोवेशन, बिल्कुल सही बोला आयुषी, ये जो मैंने थॉट प्रोसेस लगाया, ये थॉट प्रोसेस की भी तो कीमत है ना, क्योंकि मैंने किसी प्रोडक्ट को यूजेबल बनाया, किसी प्रोडक्ट को यूज़ करने लायक बनाया, and that is your value added. So intermediate consumption जो होता है वो बेसिकली होता है जो भी आपने रॉ मटेरियल की परचेजेस की हो। So intermediate consumption again whatever the purchases you have made as raw material that becomes your intermediate consumption, and value of output is the actual, uh, product that you have sold. तो फिर वैल्यू एडेड की वैल्यू कहाँ से आई? तो आपने लिया वैल्यू एडेड का फॉर्मूला और आपने लिखा वैल्यू ऑफ एडेड सिंपली आ जाएगा जो भी मेरा वैल्यू ऑफ आउटपुट है, अगर मैं उसमें से रॉ मटेरियल की कीमत माइनस कर दूं, इंटरमीडिएट कंजम्पशन बेसिकली माइनस कर दूं, तो पता चल जाएगा कि मैंने उस प्रोडक्ट में क्या वैल्यू ऐड की है, मैंने उस प्रोडक्ट में क्या कंट्रीब्यूशन ऐड किया है, ये मुझे सिंपली पता चल जाएगा। अगर क्लियर है तो प्लीज़ मुझे बता देना। अभी गुप्ता सिंपल सा रीज़न है, चेंज in स्टॉक बताता है कि आपका करंट ईयर का स्टॉक कितना रह गया है। तो जो भी आपका आउटपुट है या तो बिक गया होगा या तो बच गया होगा, तो आपने पूरा आउटपुट माइनस कर दिया क्योंकि आपने पूरा रॉ मटेरियल यूज़ किया है, सीधी सी बात है। तो पूरे आउटपुट में से पूरा रॉ मटेरियल माइनस, पूरा intermediate consumption minus. Output shows total कितना प्रोडक्शन हुआ, सेल्स ओनली शोज कितना बिका। आउटपुट पूरा बताता है कितना बिका कितना बच गया। तो मुझे पूरा आउटपुट चाहिए और उसके लिए चेंज in स्टॉक क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि मुझे ओपनिंग स्टॉक यानी पिछले साल का स्टॉक हटाना पड़ेगा। ओपनिंग स्टॉक यानी पिछले साल से जो इस साल में आया वो हटा दो तो सिर्फ मेरा करंट ईयर का स्टॉक बचेगा। क्या बात है मेरे भाइयों, क्या बात है, बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार। ये एक ऐसा मेथड है जो दिमाग में बैठने में थोड़ा दिक्कत देता है और बिना स्टोरी टेलिंग के ये कभी आपको समझ में नहीं आ सकता है। इसलिए एक अच्छी खासी कहानी सुनाना आप सबको बहुत ज़रूरी था और क्योंकि ये कहानी आपके समझ में आ चुकी है, अब आप इसको कभी नहीं भूलोगे कि वैल्यू एडेड मतलब यार मैंने कितना कंट्रीब्यूशन किया। वो आउटपुट की कीमत तो चलो भैया सारी कॉस्ट वॉस्ट मिला के सब कुछ है, वैल्यू एडेड मतलब मैंने कितना उसमें वैल्यू एडिशन किया, क्योंकि जितना मैंने वैल्यू ऐड किया उतना ही मैं कमाना डिजर्व करता हूँ। मैं आपको एक क्वेश्चन करके बताऊंगा अब, और आपको मेरे से बस समझना है, देखना है, और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आप मुझे करके बताओगे। सो, यहाँ पे क्वेश्चन आपके सामने है, आपको क्वेश्चन क्लियरली दिख रहा होगा। सबसे पहले मैं जानता हूँ मुझे इसमें क्या-क्या चाहिए, ये मेरे को क्लियरिटी है। मुझे एक चाहिए वैल्यू ऑफ आउटपुट, जो कि आता है आपका net sales plus change in stock करके। तो अगर मुझे सेल्स निकालनी है तो मैं जानता हूँ price per unit of output पच्चीस रुपये है और मैंने टोटलिटी में हज़ार यूनिट्स को सेल आउट कर दिया है। मैं वन थाउजेंड यूनिट सेल कर चुका हूँ और हर यूनिट की कीमत पच्चीस रुपये है। तो अगर मुझे नेट सेल्स निकालना है तो मुझे पच्चीस रुपये से हज़ार यूनिट्स को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। और खैर खबर अच्छी ये है कि क्वेश्चन में चेंज in स्टॉक ऑलरेडी दिया हुआ है, ऑलरेडी नेगेटिव है, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे तो जैसे करना है मैं लिखूंगा भैया प्लस होता है चेंज in स्टॉक, ब्रैकेट में आ जाएगा पाँच सौ क्योंकि ये माइनस है, तो मैं इसको ऐसे ही कर देता हूँ, रुको यार, माइनस पाँच सौ मैंने ऐसे लिख दिया। तो यहाँ पे जो मैंने नेट सेल से पैसा कमाया है वो पच्चीस हज़ार रुपये है और क्योंकि प्लस माइनस माइनस होगा, मैं यहाँ पे माइनस पाँच सौ कर दूंगा, तो मेरे पास 24,500 का वैल्यू ऑफ आउटपुट आ जाएगा। यानी मैंने जो आउटपुट निकाला है वो टोटलिटी में देखा जाए तो 24,500 रुपीज़ का है। नाउ यहाँ पर मुझे वैल्यू एडेड निकालना है। क्वेश्चन में बोला है net value added at factor cost निकालो। अगर आप यहाँ पे पढ़ पा रहे हो तो it's net value added at factor cost. तो मुझे इसके लिए इंटरमीडिएट कंजम्पशन चाहिए या इंटरमीडिएट कॉस्ट चाहिए। फिर से गरिमत ये है कि इंटरमीडिएट कॉस्ट ऑलरेडी 7000 क्वेश्चन में दी हुई है, अगर आप यहाँ पे देख पा रहे हैं तो। This is the 7000 already given. तो मुझे मालूम है तो मैं यहाँ पे लिख ही देता हूँ भाई, कोई जल्दबाजी नहीं है, आराम से करो, आराम से सीखो। मैंने पूरा लिखा इंटरमीडिएट कॉस्ट, तुम्हें शॉर्ट फॉर्म यूज़ करने की जरूरत नहीं है। जब मैं जल्दबाजी में नहीं हूँ तो मुझे तुम भी जल्दबाजी में नहीं मिलना चाहिए। तो यहाँ पे इंटरमीडिएट कॉस्ट लिखने के बाद अब अपन को नेक्स्ट क्या करना है भाइयों, अपन को उठाकर सिंपली फॉर्मूला लगा देना है वैल्यू एडेड का। जिनको नहीं पता है मैं वो भी आपको बता देता हूं कि वैल्यू एडेड जो होता है उसको एक और नाम से जाना जाता है G V A at M P, gross value added at market price. और यहीं पे बात ख़त्म नहीं होती है, इसको एक और नाम से जाना जाता है G D P at M P. Now gross value added बोलो या ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट बोलो, प्रोडक्शन का भी मतलब वही होता है, आपने कितना प्रोड्यूस किया है, आपने कितना मैन्युफैक्चरिंग किया है, और ग्रॉस वैल्यू एडेड भी बेसिकली वही बताता है। तो अभी आपका जी वी ए आ चुका है, लेकिन अगर मैं क्वेश्चन में देखूं तो मुझे नेट वैल्यू एडेड आंसर निकालना है। ये लिखा हुआ है net value added at factor cost. मेरा तो अभी आंसर आ रहा है भैया G V A at M P, मतलब मेरा आंसर ग्रॉस है और मेरा आंसर मार्केट प्राइस पे है। मुझे मालूम है ग्रॉस से अगर मुझे नेट जाना है तो मुझे माइनस डेप करना पड़ेगा, और अगर मुझे एम पी से एफ सी जाना है तो मुझे भैया माइनस एन आई टी करना पड़ेगा। ये दो चीज़ों के बिना नहीं आ सकता आंसर। तो भाई अगर इतना पता ही है तो चलो भैया आंसर निकालना चालू करते हैं। उन्होंने बोला है net value added at factor cost निकालो, ठीक है। इसका एक और नाम होता है net domestic product at factor cost. मुझे क्या करना पड़ेगा, जो भी मेरा G V A at M P से आंसर आया है, gross value added at market price, जो कि बहुत आसानी से आया है, वैल्यू ऑफ आउटपुट में से मैंने सिर्फ इंटरमीडिएट कंजम्पशन को माइनस किया है, इंटरमीडिएट कॉस्ट या कंजम्पशन जो भी आप बोलना चाहो, मैंने सीधे सीधे उसको माइनस करके आंसर निकाला है। तो कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं की है मैंने। सो, मेरे पास अभी पावर है भाई कि मैं इसको सिंपली कर सकूं। कैसे? मुझे माइनस करना पड़ेगा, नेट आंसर लाना है क्योंकि डेप्रिसिएशन, और माइनस करने पड़ेंगे net indirect taxes, N I T, net indirect taxes. तो G V A at M P है मेरा 17,500 माइनस डेप। चलो भैया डेप चेक करते हैं कितना है। यहाँ पे डेप दिया हुआ है हज़ार रुपये और इनडायरेक्ट टैक्सेस में सिर्फ एक्साइज ड्यूटी दी हुई है पाँच हज़ार रुपये। देखो भाई ज़रा, कुछ और नहीं दिया हुआ, सिर्फ पाँच हज़ार रुपये एक्साइज ड्यूटी है और उसके नीचे हज़ार रुपये का ये है बस। तो हज़ार का डेप हो गया, पाँच हज़ार का एक्साइज हो गया।
तो लिखते हैं भाई, क्या दिक्कत है। हज़ार का डेप है तो यहाँ लिखा वन थाउजेंड का डेप और माइनस पाँच हज़ार रुपये, ये दोनों माइनस कर दिए, पाँच और एक छः हज़ार रुपये माइनस हो गए मेरे भाइयों। तो फाइनल मेरा जो आंसर आया वो ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये मेरा आंसर है। मैं चाह के भी जूम नहीं कर पाऊँगा इसको, फिर यहीं रहने दो। चेक कर लो, अगर किसी को नहीं समझ में आया हो तो प्लीज़ पूछ लो, मैं आंसर दे दूंगा। इतना मैं कर सकता हूँ ताकि तुम लोगों को दिख जाए। उमंग भाई लाइट गई, भारत की सबसे बड़ी समस्या, पुराने दिन वापस आ रहे हैं क्या? चेक कर लो भाई एक बार, किसी को कुछ अगर पूछना है तो मोस्ट welcome. लिखने का टाइम लो ना, मैं कौन सा कुछ बोल रहा हूँ भाई। हाँ प्रखर भाई, क्लोजिंग माइनस ओपनिंग ही होता है। ही क्यों होता है? क्योंकि closing is the actual current figure, opening was the previous figure. तो करंट में से प्रीवियस फिगर आप माइनस करोगे, इसलिए क्लोजिंग माइनस ओपनिंग होता है। Value added equals to domestic product ना जी अभी गुप्ता भाई, it is domestic product. मैं लिख भी देता हूँ आपको ताकि कंफ्यूजन ना हो, वैसे तो मैंने लिख दिया है बट एक बार और आपके कहने पे। G V A at M P is equals to G D P at M P, N V A at F C equals to N D P at F C, ये लिखा हुआ है भाई आपके सामने, चेक कर लीजिए। Value of output Nandini, value of output का फॉर्मूला, वैल्यू ऑफ आउटपुट का फॉर्मूला ये लिखा हुआ है ऊपर, मैं एक बार फिर से समझा देता हूँ इसको। वैल्यू ऑफ आउटपुट ये कहता है कि आपका आउटपुट कितना हुआ, आपका प्रोडक्शन कितना हुआ। तो आपने सबसे पहले तो प्रोडक्शन में ले लिया सेल्स, यानी जो मैंने प्रोड्यूस करके, आउटपुट प्रोड्यूस करके बेच दिया। और दूसरा होता है नंदिनी जो हमारे पास बच गया यार, बच गया कैसे निकालेंगे हम? जो भी हमारा क्लोजिंग स्टॉक था हमने उसमें से माइनस किया ओपनिंग स्टॉक। क्लोजिंग में से ओपनिंग माइनस क्यों किया? क्योंकि क्लोजिंग स्टॉक शो करता है कि भैया करंट ईयर में प्रोडक्शन कितना हुआ, ये क्लोजिंग स्टॉक शो करेगा। लेकिन ओपनिंग स्टॉक पिछले साल का शो कर रहा था जो कि हमने करंट ईयर में कैरी फॉरवर्ड किया था। याद करो ट्रेडिंग अकाउंट जब बनाते हैं तो टू ओपनिंग स्टॉक लिखते हैं, तो हमें ओपनिंग स्टॉक को पूरी तरह से करंट ईयर की बुक से माइनस करना है, पूरी तरह से हटाना है। तो हम क्या करेंगे, क्लोजिंग स्टॉक उठाएंगे और उसमें से ओपनिंग स्टॉक को माइनस कर देंगे। इसलिए चेंज in स्टॉक लिया जाता है ताकि हमें पता चल सके करंट ईयर का आउटपुट कितना है। तो भैया आउटपुट के दो पार्ट, या तो बेच दिया या तो जो बच गया, यानी आउटपुट यानी प्रोडक्शन। प्रोडक्शन दो तरीके से ही देखा जाता है, जो बेच दिया या जो बच गया। जो बेच दिया वो सेल्स, जो बच गया वो change in stock. Change in stock ही क्यों लिया? क्योंकि मुझे ओपनिंग स्टॉक को माइनस करना था और ओपनिंग स्टॉक माइनस होता है क्लोजिंग स्टॉक से। बस इतना सा फंडा है। एक्साइज ड्यूटी बताइए ना, एक्साइज ड्यूटी के बारे में क्या पूछना है साक्षी जी, वो पूछिए आपके क्या हुआ। वैसे इनडायरेक्ट एक्सपेंस से सीधी सीधी बात इतनी सी है, this is an indirect expense, तो मुझे उसको माइनस करना पड़ा, बस और कुछ नहीं है। बाकी अगर आपको कुछ और पूछना है उससे रिलेटेड तो प्लीज़ पूछो। और क्या क्या क्वेश्चन आ रहे हैं सर? मेरा डाउट देख लो ऊपर। आर्यन भाई का क्या डाउट है यार, सबका डाउट देख लेते हैं। चलो अभी दो मिनट डाउट डाउट ही खेल लेते हैं। चलो।
हाँ भाई बताओ क्या क्या डाउट है। एनडीपी एट एफसी क्यों किया? तो इधर एनडीपी एट नेशनल इनकम तो एन तो कहाँ क्वेश्चन में लिखा ही नहीं था नेशनल इनकम निकालो। आर्यन भाई कहीं क्वेश्चन में लिखा ही नहीं है कि नेशनल इनकम निकालो, मैंने नेशनल इनकम थोड़ी ना निकाली है, मैंने तो जो क्वेश्चन बोल रहा है वो निकाला है। क्वेश्चन बोल रहा है net value added at factor cost निकालो, तो मैंने net value added at factor cost निकाला और net value added at factor cost NDP at FC होता है, कहीं पे नहीं बोला कि नेशनल इनकम निकालो। ठीक है भाई, क्लियर है ये चीज़। फिर आ, सर नेशनल इनकम ठीक है, ये तो क्लियर कर दिया आर्यन की बात। Same doubt sir, same doubt है, नेशनल इनकम तो एनएनपी एट एफसी होता है, तो एनडीपी एट एफसी क्यों? क्योंकि क्वेश्चन क्या रहा है, क्वेश्चन जो बोलेगा मैं वो करूंगा। अगर क्वेश्चन में टॉप पे लिख दिया होता नेशनल इनकम तो फिर मैं नेफा भी ऐड कर देता उसके अंदर, तो मेरा नेशनल इनकम आ जाता। लेकिन क्वेश्चन ही नहीं बोल रहा है तो मैं नेशनल इनकम नहीं निकालूंगा। They are asking me to find out N V A at F C which is my domestic income basically. Uh, Umang ने पूछा है G V A at M P equals to G D P at M P क्यों होता है? क्योंकि वैल्यू एडिशन ही आपका ओवरऑल प्रोडक्शन होता है। जब हम मार्केट में प्रोडक्शन देखते हैं ना या मार्केट में आउटपुट देखते हैं तो वो शो यही करता है कि आपने आखिर में क्या वैल्यू ऐड की, that is the output, that is the production. तो net domestic product, product shows production, production is basically the value that you have added to certain things, इसलिए दोनों सेम होता है। बोर्ड दिख, देखना है, बोर्ड देखना है भाई, बोर्ड देख लो भाई, बोर्ड देख लो, लो भाई। हाँ जी कल कॉल कर लीजिएगा मुझे दीक्षा जी, कोई दिक्कत नहीं है। और प्लीज़ पूछिए कोई और डाउट है इससे रिलेटेड, क्योंकि दूसरा क्वेश्चन मैं आप लोगों को करने के लिए देने वाला हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप लोग दूसरा क्वेश्चन करें। ठीक है, चालू करें फिर नेक्स्ट क्वेश्चन। रहा भैया नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, चालू हो जाइए। हार्दिक का भी डाउट ऊपर है। हार्दिक आपने तो बोला है बाबा जी समझ आ गया, लास्ट आपका जो मैसेज दिख रहा है मुझे उससे ऊपर भी आपका अच्छा अब समझ आ गया ही है हार्दिक भाई। बताओ फिर डाउट क्या है भाई? इंटरमीडिएट कंजम्पशन में बेसिकली जो भी आपकी ओवरऑल कॉस्टिंग है, जो भी आपने रॉ मटेरियल या जो भी आपने उसके अंदर इंग्रेडिएंट्स डाले हैं, वो सारे इंटरमीडिएट कंजम्पशन में आ जाते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो सिर्फ परचेजेज ही हो, लेकिन आपकी बुक्स में जनरली परचेजेस को ही दिया हुआ है, रॉ मटेरियल को ही दिया हुआ है। जी, import of raw material intermediate consumption है। शुरू हो जाओ जल्दी से, आंसर आ जाने चाहिए यार अभी तक तो। सत्ताईस पाँच सौ, उन्नीस पाँच सौ, बाप रे, दो दूसरी दूसरी दुनिया के आंसर आए हैं, ऐसा कैसे हो सकता है? याद रखना आंसर ग्रॉस का ग्रॉस ही आना है, नेट आंसर नहीं निकालना है। गलती से डेप माइनस मत करते बैठे जाना भाई। यहाँ पे हेडिंग पढ़ लेना क्या लिखा है, find out gross value added at factor cost है, यानी डेप का कोई चक्कर नहीं है इसमें, सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए दिया हुआ है वो दो हज़ार रुपये, तो उससे बंटा ढार मत करा लेना भैया। अभी गुप्ता ने बोला है सत्ताईस हज़ार यूरोस, पिछली बार अभी भाई ने कोशिश की थी तो हाफ मिलियन बोल दिया था ज़ीरो पॉइंट वन मिलियन को, कोई बात नहीं अभी भाई चलता है। अदिति का मैसेज शो नहीं कर रहा, लेकिन ये वाला तो शो कर रहा है। नंदू ने भी बोला है सत्ताईस हज़ार पाँच सौ है, लेट्स चेक यार, बाकियों का भी आंसर आ जान दो। अंकिता ने भी बोला, अं-, अंकिता उन्नीस पाँच सौ कैसे आ रहा है, देख लेना, डेप माइनस तो नहीं कर दिया तुमने अंकिता, चेक करो यार। प्रिया का चौबीस पाँच सौ है, अंशुजा का ट्वेंटी फोर फाइव हंड्रेड है यार, चेक करो भैया, मेरे को लग रहा है डेप वेप माइनस करके बैठे हो तुम लोग, और ऐसा चलना नहीं चाहिए। अंकिता गोयल ने थोड़ी सी ऊपर बोली लगा दी है, इक्कीस पाँच सौ पे आ गई है। मालपानी कहाँ है? सकर का आंसर भी नहीं आया ऐसा लग रहा है अभी तक। अनीशा ठीक है, आनंद भाई चौबीस पाँच सौ, सकर भाई बाईस हज़ार पे बैठे हैं, फेरू भाई सत्ताईस पाँच सौ पे आ गए हैं। तुम लोगों ने इतना कंफ्यूज कर दिया कि मुझे लग रहा है कि आंसर सही क्या होगा, मुझे ही करना पड़ेगा लगता है। चलो देखते हैं, सबके अलग अलग आंसर आए हैं। देखो भैया, वैल्यू ऑफ आउटपुट निकालना है भैया, उसके लिए सबसे पहले आपको लेना पड़ेगा कि आपने कितनी यूनिट्स सोल्ड की है। तो आपने यार बीस रुपये के हिसाब से, जैसा क्वेश्चन बोल रहा है, दो हज़ार यूनिट सेल की है और आपको प्लस करना है इसमें चेंज in स्टॉक जो कि ऑलरेडी माइनस पाँच सौ दिया हुआ है। इतना तो मुझे दिख रहा है। अब यार टू टू जा फोर होता है, मतलब यहाँ पे तो आ जाएगा फोर्टी थाउजेंड माइनस पाँच सौ, यानी ये तो हो गया thirty nine thousand five hundred rupees. Now यहाँ पे इंटरमीडिएट कॉस्ट जो है वो ऑलरेडी दे रखी है, ये दे रखी है पंद्रह हज़ार रुपये, चेक करो। तो ये यहाँ पे सीधे लिख देता हूँ मैं पंद्रह हज़ार रुपये। मेरा वैल्यू एडेड सिंपली आ जाएगा thirty nine five hundred minus पंद्रह हज़ार करके, ये आ गया twenty four thousand five hundred. ठीक है भाई, यहाँ तक तो अधिकतर लोगों के आंसर आ रहे थे। मुझे अभी अंकिता पे बड़ा प्राउड फील हो रहा है क्योंकि मुझे लग रहा था कि उसका आंसर बिल्कुल सही आ रहा है, अभी तक तो ऐसा लग रहा है कि उसका ही सही है। नाउ मुझे G V A at M P ला चुका हूँ मैं, और मुझे लाना है G V A at F C. ज़रा चेक करो यहाँ पे, मुझे G V A at F C लाना है, मुझे मतलब नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस जो है वो माइनस करने पड़ेंगे बस, और कुछ नहीं करना। नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस जो हैं, अंकिता बेचारी गड़बड़ करके बैठ गई, मैं समझ गया क्या गलती की है। नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस में कुछ भी नहीं दिया, कहीं पे भी इनडायरेक्ट टैक्सेस नहीं है, लेकिन सब्सिडी दिया, दिया हुआ है। मतलब मुझे क्या करना पड़ेगा, जब मैं एन वी एन तो निकालना नहीं है, सॉरी, जब मैं G V A at F C निकालूंगा तो मुझे क्या करना पड़ेगा, G V A at M P से माइनस करने पड़ेंगे इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस सब्सिडी, यानी net indirect taxes. Net indirect taxes निकाले जाते हैं I T minus subsidy. तो मैं क्या करूंगा, जी वी एट एम पी तो मैं लिख दूंगा भैया twenty four thousand five hundred, minus करूंगा इनडायरेक्ट टैक्सेस जो कि क्वेश्चन में जीरो हैं, लेकिन सब्सिडी दी हुई है यहाँ पे, ध्यान दो जल्दी से, तीन हज़ार रुपये। तो मैं सब्सिडी की वैल्यू सब्सिडी की जगह पे लिख दूंगा माइनस थ्री थाउजेंड, यानी twenty four thousand five hundred. अब ये आपको पता होगा कि माइनस माइनस हो जाता है प्लस, तो हो जाएगा प्लस थ्री थाउजेंड। ध्यान देना यहाँ पे ये लिखा है मैंने, फिर से लिख दे रहा हूँ, अगर किसी को खुद पे गुस्सा आ रहा हो तो it's okay, चलता है। ये रहा आपका पूरा क्वेश्चन। हाँ शाश्वत भाई, माइनस माइनस प्लस होता है, तुम इतना घबरा क्यों गई ये सुन के? पहली बार सुने हैं का, ऐसा कैसे बात कर रहे हैं? IT minus subsidy क्या होता है? आ, अंकिता मैं दिखाता हूँ तुम्हें, मैंने पीछे जहाँ करवाया होगा, मुझे याद तो है मैंने करवाया है, अब कहाँ करवाया है वो देखना पड़ेगा यार, वो मैंने बहुत ही पीछे करवाया। बेसिकली अंकिता बात मैं इतनी कर रहा हूँ कि जो तुम्हें आ, अगर नहीं पता हो तो मैंने तुम्हें पूरा फॉर्मूला सिखाया था, मैं एक बार फिर से लिख देता हूँ। G D P at M P से अगर अपन N N P at F C जाते हैं तो ग्रॉस से नेट जाते हैं तो माइनस डेप होता है, डोमेस्टिक से नेशनल जाते हैं तो प्लस एन एफ आई ए होता है, और एम पी से एफ सी जाते हैं, इसका मतलब अंकिता ने एक भी पीछे की क्लास नहीं देखी है, एमपी से एफसी जाते हैं तो माइनस एन आई टी होता है। एन आई टी का फॉर्मूला होता है indirect taxes minus subsidy. N F I A का फॉर्मूला होता है फीफा माइनस फीटा। देखो अंकिता चेक करो ये याद है या नहीं। नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस का, ये मैं लिख भी देता हूँ उसका full form, net indirect taxes, ये फॉर्मूला होता है, ये याद रहना चाहिए। तो इस क्वेश्चन में हमारा आंसर आ रहा था जो G V A at M P, हमें निकालना था G V A at F C. मैंने ये, ये चेक कर लो अंकिता, याद आया कि नहीं, और प्लीज़ मुझे बता देना यार अंकिता, तुम्हें समझ में आया या नहीं। अंकिता याद है या नहीं, जल्दी बताओ यार जल्दी, मैं तुम्हारे लिए बैठा हुआ हूँ। ये करवाया था अंकिता, ये रहे नोट्स वो जो तुम लोगों को करवाए थे, इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस सब्सिडी, याद ये देख लो वही है, तुमने क्लास भी अटेंड की हुई है ये वाली, और मैंने यहाँ पे क्लियरली लिखवाया था जब एमपी से एफसी जाते हैं तो इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस सब्सिडी होता है, ये लिखवाया था मैंने। अरे याद रखना पड़ेगा, ऐसे कैसे चलेगा यार बेटा जी, ऐसे कैसे चलेगा। आ जाए भैया नेक्स्ट क्वेश्चन पे, चलो। अच्छा नोट्स चाहिए, ठीक है हार्दिक भाई, शुरू हो जाओ, चलो जल्दी अंकिता नेक्स्ट क्वेश्चन पे चालू हो जाओ जल्दी, टाइम पास नहीं, जल्दी करना है सबको। शाश्वत शुरू हो जाओ। मेरे पास अभी तक आंसर नहीं आया है, मैं बता रहा हूँ, मेरे पास अभी तक आंसर नहीं आया है। बहुत छोटा सा क्वेश्चन था। और ये sales tax will be considered as indirect expense, ध्यान रखना, और सब्सिडी कुछ भी नहीं है तो उसको ज़ीरो ले लेना। सेल्स टैक्स अभी ने जैसे बोला है तो अब मुझे ये भी नहीं पता कि अभी का आंसर सही है या नहीं, क्योंकि मैंने नहीं किया है। तो सेल्स टैक्स आपको कंसिडर करना पड़ेगा, इसमें से डेप भी माइनस होगा, और सेल्स टैक्स को जो कंसिडर करोगे क्योंकि मार्केट प्राइस लेके आना है, लेकिन सेल्स टैक्स को लोगे क्यों? एग्जैक्टली अभी सिंपल सा लॉजिक है, मार्केट प्राइस आंसर लाना है और तुम्हारा वैसे ही जी वी एट एम पी आता है, तो सेल्स टैक्स का तो वैसे कुछ होना ही नहीं चाहिए भाई। There is no use of sales tax because there is no purpose of net indirect taxes. Sales tax को नहीं छेड़ना है, ध्यान दीजिए। अंकिता ने बहुत पहले ही आंसर कर दिया था वैसे इस बार, हार्दिक भाई का भी आंसर आ गया, सबके डिफरेंट डिफरेंट आंसर आ रहे हैं। फिर से वही चीज़ हो रही है, अभी पकड़ नहीं बन पा रही है भैया वैल्यू एडेड पे, छोटी छोटी गलतियाँ कर रहे हो तुम। और अंशुजा बहुत गर्म दिमाग की इंसान है वो, बहुत गर्म दिमाग की, मतलब मैं क्या ही बताऊं, गुस्सा आ जाए तो बस फिर तो। नहीं नहीं रीति सबसे पहले आपने आंसर दिया था, मुझे याद है। चलो यार तुम लोगों के डिफरेंट डिफरेंट आंसर आ रहे हैं तो मेरे को ही करना पड़ेगा ऐसा मुझे लग रहा है। शुरुआत करता हूँ मैं वैल्यू ऑफ आउटपुट के साथ। ये आएगा आपका नाइन हंड्रेड इंटू फोर्टी और प्लस होगा चेंज in स्टॉक जो कि है हज़ार माइनस आठ सौ, थर्टी सिक्स थाउजेंड माइनस दो सौ, थर्टी फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड तो वैल्यू ऑफ आउटपुट हो गया। क्वेश्चन में ऑलरेडी इंटरमीडिएट कॉस्ट दी हुई है ट्वेंटी थाउजेंड, तो मुझे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। क्या बात है, पंद्रह हज़ार पाँच सौ पे तो अधिकतर लोग अटके हुए हैं, बहुत ही शानदार। ठीक है तो मैं निकाल के दिखा देता हूँ भाई जितना आ रहा है। यहाँ पे आपका वैल्यू एडेड पंद्रह हज़ार आठ सौ आ गया, यानी G V A at M P जो आपका है वो पंद्रह हज़ार आठ सौ आ चुका है। अब इसके बाद आपको सिर्फ क्या निकालना था, मैं भूल ही गया यार, N V A at M P निकालना है। ठीक है, आपको N V A at M P निकालना है, मतलब पंद्रह हज़ार आठ सौ में से आपको सिर्फ डेप माइनस करना है, और डेप है सात सौ रुपये का, प्लस ऊपर दो सौ। क्या मतलब, क्या मैं कुछ गलत कर रहा हूँ क्या, मुझे बताओ, मैंने कुछ गलत किया क्या? प्लस दो सौ भी किया, अच्छा चेंज in स्टॉक नहीं किया क्या? नहीं, चेंज in स्टॉक तो लिया है मैंने, Okay sorry, my mistake, my mistake, मैंने यहाँ पे माइनस कर दिया था, थर्टी सिक्स टू हंड्रेड। ठीक है, अब तो ठीक है ना, मैं माइनस करके बैठ गया था। चलो ठीक है, सोलह हज़ार दो सौ माइनस सात सौ रुपये, तो ये आ जाएगा भाई आपका पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये, जिसका ही पंद्रह हज़ार पाँच सौ था, सही था। आर्यन is like sir गलत तो हो गया आज, गलत तो हो गए। अरे हाँ यार, हो जाता है, कई बार हो जाता है। प्रिया is like आप रॉन्ग जा रहे हो, रॉन्ग जा रहे हो, बिल्कुल एकदम रॉन्ग ही जा रहे हो। आनंद का आंसर नहीं आया क्या भाई अभी तक? मुझे आनंद बिंद का आंसर नहीं दिख रहा भाई। एकता क्या हुआ, आंसर नहीं आया क्या? चलो भाई बहुत अच्छे, अब अगला आंसर तो कम से कम सही निकाल लेना। चलो करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। लो भाई करो, नेट से ग्रॉस जाएंगे तो प्लस डेप, बिल्कुल सही बोल रहे हो भाई, बिल्कुल सही बोल रहे हो। G V at M P minus डेप, बिल्कुल सही। अब सही हो गया तो भैया नेक्स्ट कर लो जल्दी से। एक बार जूम आउट करके दो मिनट के लिए दिखा रहा हूँ, एक बार चेक कर लो भाई। एकता it's like कब का दे दिया? अरे भैया सॉरी, मेरी, मेरी गलती, मैं, मैं गलत करने लगा था, मैंने माइनस दो सौ कर दिया था, बस वहीं से गलती हो गई, बस मेरी गलती, I am sorry, I am very sorry. चलो भाई जल्दी से करो, जल्दी चालू कर दो अब। रीति फिर से सबसे आगे बोलती है छः हज़ार पाँच सौ आंसर आया। चलिए देखते हैं भाई बाकी लोगों का क्या आंसर आता है। सकर अस्थाना ने अपना मैसेज रिट्रैक्ट करके रखा है और वो आंसर नहीं देना चाह रहे हैं। बहुत मार खाएंगे ये, बहुत ही ज़्यादा मार खाएंगे। छः हज़ार पाँच सौ दूसरा भी आंसर आ चुका है। गीतिका का भी छः हज़ार पाँच सौ है। ताला लगा दिया जाए, उदय प्रकाश ने बोला है। प्रथम भाई भी पीछे से आते हुए बोलते हैं कि छः हज़ार पाँच सौ। अनीशा जी, नंदनी, नंदू हमारा, अनुष्का, अभी गुप्ता भाई, क्या बात है, पहली बार कंसिस्टेंट आंसर आता दिख रहा है मुझे, हैं ऐसा कैसे हो गया? वाह, अरे वाह यार, वाह वाह, मज़ा ही आ गया, फीलिंग एकदम फीलिंग। अंकिता गोयल छः हज़ार पाँच सौ, वाह यार समझ में आ गए तुम्हें तो यार, क्या बात है, क्या बात है। खबीब का दो बार छः हज़ार पाँच सौ आ गया, इस हिसाब से खबीब का आंसर तेरह हज़ार आ चुका है।
कुछ भी।
आनंद बिंद का भी भाई साहब छः हज़ार पाँच सौ आ गया है। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, मतलब मेरे को करने का मौका ही नहीं दिया। मैं करूँगा फिर बिना बात की खिचड़ी होगी, इससे अच्छा तुम ही कर दो। Very good, very good, I like the idea. हम समझदार हो गए हुर्रे, हाँ भैया समझदार हो गए, अब तो सीख गए। अगर इसमें एफ सी फाइंड करना होता तो हम क्या करते, इसमें से इम्पोर्ट, इम्पोर्ट नहीं, क्या कहाँ गया, इम्पोर्ट ड्यूटी टैक्सेस का नेट एंड डायरेक्ट टैक्सेस, ये रहे, एक्साइज माइनस करना पड़ता है, एक्साइज वो नेट एंड डायरेक्ट टैक्सेस में आ जाता, वो माइनस करो आंसर आ जाएगा। हम प्रोडक्शन के टैक्सेस लेते हैं, मतलब जो प्रोडक्शन आउटपुट हमारा मार्केट में सेल होता है, तो अगर वो माइनस कर दोगे तो आंसर आ जाएगा। ठीक है अंकिता, सबका छः हज़ार पाँच सौ। प्रथम भाई पीछे से आके बोलते हैं छः हज़ार पाँच सौ। चलो भाई बहुत ही अच्छी बात है। तो मतलब आज तुम लोगों ने आउटपुट मेथड ख़त्म करवा ही दिया, बहुत ही शानदार। ये टॉपिक ज़रूरी था क्योंकि ये वाला थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाता है और तुम लोगों ने बहुत जल्दी ग्रास्प कर लिया, बहुत ही अच्छी बात है। चूँकि एकता का आ गया, अंशुजा का आ ही गया, वेरी गुड यार, वेरी गुड अंशुजा, बहुत ही शानदार। इंपोर्ट ड्यूटी का कुछ नहीं होता यार, इंपोर्ट ड्यूटी क्या होता है, रॉ मटेरियल पे लगती है, तो वो फिर वो दूसरी कहानी बन जाती क्योंकि वो परचेजेस का पार्ट होता। इंपोर्ट हमने रॉ मटेरियल कराया होगा। हार्दिक भाई लो, आपके पूछने से पहले ही मैंने आंसर दे दिया, बताइए। तो यार चलो, आज हमने आउटपुट मेथड किया।
और आउटपुट मेथड के अंदर हमने सीखा कि हमें क्या-क्या चीज़ें याद रखनी है और किस तरीके से किया जाता है। तो फाइनली हमारा ये टॉपिक ख़त्म होता है। आ, हमें बस अब ये याद रखना है कि हमारा इनकम मेथड हो चुका है, हमारा आउटपुट मेथड हो चुका है। कल आपके पास दिन में बारह साढ़े बारह तक शीट आ जाएंगी, तो कल होमवर्क डे है, मिल के होमवर्क करना और अच्छे से एक दूसरे के साथ पूरा होमवर्क निपटाना। नाउ संडे का प्रोग्राम कुछ ऐसा है Business Studies का कि संडे को let's sit together at, let's keep it as five o'clock. चलो पाँच बजे बैठते हैं और पाँच से छः एक घंटे अ, थोड़े से बिजनेस के नोट्स बनाते हैं बैठ के। तुम और मैं मिलके नोट्स बनाएंगे, मैं तुम लोगों को बताता जाऊंगा और वो नोट्स अपन प्रिपेयर करेंगे। एंड मैं चाहूँगा कि, अ, एक बिजनेस की फेयर कॉपी बना लो और जितने तुम्हारे पास कलरफुल पेन वगैरह सब रखे हुए हैं वो सब उठा लेना, क्योंकि बिजनेस के नोट्स बनाना अपन चालू करेंगे। And we will start with nature and significance of management और थोड़े थोड़े करके नोट्स बनाएंगे। बारह चैप्टर हैं बिजनेस के, बहुत बड़ा लोड नहीं है। बात यही है वो बारह चैप्टर के कितने एफिशिएंट नोट बनाते हो आप। अगर आपने नोट्स अच्छे बनाए हैं तो आपको ज़्यादा हार्ड वर्क और लेबर वर्क करने की ज़रूरत नहीं है। तो let's keep it on Sunday at five o'clock, पाँच बजे अपन बिजनेस की क्लास करने वाले हैं, तो आपके पास लिंक आ जाएगा, आप अटेंड कर लीजिएगा, मैं आपका वेट करूँगा। और तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए बहुत सारा प्यार और धन्यवाद।